Hello friend, this is Suraj Advik चौथ करता हूँ अपने चैनल फेस जॉब में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं भारतीय नौसेना के S S R M R double A के रिटन एग्जाम एक साथ होने के बारे में या फिर अलग अलग होने के बारे में जो है आज हम बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी स्टूडेंट के मन में ये सवाल उठ रहा है कि सर जो है S S R double A का फॉर्म एक साथ फिलअप हुआ है, दो सौ पाँच रुपये ही काटे गए हैं, एम आर के लिए अलग से दो सौ पाँच रुपये काटे गए हैं, तो क्या sir S S R double A का जो आपका रिटर्न एग्जाम है क्या एक ही होगा या फिर जो है पहले की तरह से सर अलग-अलग रिटर्न एग्जाम लिए जाएंगे, अलग-अलग स्कोर कार्ड जो है बनेंगे। तो ऐसे बहुत सारे सवाल जो है स्टूडेंट के मन में जो है उठ रहे हैं। अभी सारे सवालों को जवाब इस वीडियो में जानेंगे विथ प्रूफ, वो भी ऑफिशियली हम लोग जानेंगे। सबसे पहले आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब चैनल, सब्सक्राइब करने के बाद बेल, बेल को जरूर दबा दीजिएगा, इससे मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिलेंगे ताकि मेरे वीडियो आप सबसे पहले देख पाएंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप ऑफिशियल वेबसाइट को जैसे ही ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद यहाँ पर जो है आपको व्हाट्स न्यू सेक्शन पे, ठीक है, ये व्हाट्स न्यू सेक्शन दिख रहा है ना आपको, इस सेक्शन पे जो है आपको एक नोटिस मिलेगी। आप क्या करिएगा, यहाँ पर जो है ये जो चीज़ पॉज दिख रहा है ना, ये वाला, इसको जैसे अभी मैंने पॉज करके रखा है ना, इसे पॉज कर दीजिएगा। और पॉज करने के बाद जो है आप कोई भी नोटिस को जो है यहाँ से अब जो है आगे पीछे कर सकते हैं। तो जैसे मैंने ये नोटिस जो आपको यहाँ पर सामने आपकी स्क्रीन पर अभी इस समय है, मैं इसको जूम कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप गौर फरमाइए, लिखा है कि एक कॉमन एग्जामिनेशन। पहला सवाल मैं आपका था कि सर आ, मेरा जो फॉर्म है वो सबमिट हुआ है, हमको एक ही एप्लीकेशन नंबर मिला है for double A and S S R, दो सौ पाँच रुपये का पेमेंट सिर्फ हुआ है, सिर्फ मतलब 205 लिया गया है, जो कि होना चाहिए तो 410, लेकिन सिर्फ 205 लिया गया है। तो ऐसे में सर क्या रिटर्न एग्जाम पहले की तरह से अलग-अलग होंगे या फिर एक ही तरह होंगे एग्जाम, यानी एक ही में एग्जाम होगा, होगा जिसमें आपका एसएसआर और डबल ए का चॉइस करने का आ सकता है। तो इस तरह के जो है सवाल उठ रहे हैं, ठीक है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि जैसे यहाँ पर पहले नोटिस पढ़ लेते हैं। यहाँ पर नोटिस था, एक common examination will be conducted, will be conducted for SSR August 2019 and double A 146 batches, ठीक है, and a fee of Rs 205 will be charged. तो मतलब आपको इस पॉइंट से मतलब है यहाँ पर एक कॉमन एग्जामिनेशन, यानी कि आपका ए, ए फॉर एक, यानी आपका एक ही एग्जाम होगा एसएसआर डबल ए के लिए, सामान्य एग्जाम हो, जो होगा एक ही जैसा एग्जाम होगा, जैसा एसएसआर का जो पेपर होगा डबल ए का एक ही पेपर होगा। यानी आप कभी भी देखिएगा जब आप फॉर्म सबमिटेड में जाइएगा, अगर आपने तीनों फॉर्म भरा है तो आपका डबल ए एसएसआर का एक ही फॉर्म सबमिट हुआ है और एमआर का अलग से फॉर्म सबमिट हुआ है। यानी कि आपको मैं यहाँ पर एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूं कि आपका जो है पेपर जो है ना एक होने वाला है। कौन सा होने वाला है? एसएसआर और डबल ए का पेपर एक में होगा आपका, ठीक है। फिर पेपर जो है एक ही होगा, एक पेपर होगा, उसमें मेरिट बनेगी और जितना आपने स्कोर किया है ना, 100 में से जितना भी स्कोर किया होगा आपने, उसमें से आपको चॉइस करने मिलेगा कि आप डबल ए लीजिएगा। अगर आपने दोनों कट ऑफ को अच्छी तरीके से पार किया है तो आपको चूज करने को मिलेगा कि आप एसएसआर लेना चाहते हैं कि डबल ए लेना चाहते हैं। तो ये जो है आ, पूरी तरह से जो है आप बात आप सब, आपके सामने जो है क्लियर हो चुकी है।
लेकिन एमआर के साथ ऐसा नहीं है। एमआर का जो है बिल्कुल अलग एग्जाम होगा आपका, टेंथ लेवल का एग्जाम है वो बिल्कुल अलग होगा, उसके मेरिट लिस्ट सारी चीज़ें अलग होंगी। एसएसआर डबल ई के लिए मेरिट लिस्ट जो है जो तैयार होंगी, कट ऑफ सिर्फ तैयार होंगी अलग अलग, डबल ए की कट ऑफ इतनी गई है, एसएसआर की जो कट ऑफ गई है इतनी गई है, और उस हिसाब से अगर आपने नंबर लाया है तो आपको अगर आपने दोनों में क्वालिफाई किया है तो आप एसएसआर चूज़ कर सकते हैं या फिर डबल ए चूज़ कर सकते हैं। और अगर आपने एसएसआर क्वालिफाई किया तो सिर्फ एसएसआर में जा सकते हैं, डबल ए क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं तो डबल ए नहीं जा सकते हैं। तो दोस्तों ये रही जो है आपकी मतलब आपने किस तरह से मतलब जो है आपने एग्ज़ाम वगैरह मतलब जो देना होगा। जैसे पहले क्या होता था फ्रेंड्स की आपका जो हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन होते थे तो उसमें दो चांसेस होते हैं कि चल भाई एसएसआर नहीं क्वालिफाई कर लिया तो डबल ए क्वालिफाई कर लूँगा। लेकिन यहाँ पर ये संभावना थोड़ी सी कम हो जाती है और ये हो जाता है, थोड़ी सी बुरी खबर ये है कि आपको एक ही साथ जो है एग्ज़ाम देना होगा। और अगर आप एक एग्ज़ाम में फेल हो गए तो समझ जाइए आप एसएसआर और डबल ए दोनों एग्ज़ाम में फेल हो गए हैं। तो ये थोड़ी सी बुरी खबर है। पहले ऐसा होता था कि चलो भाई डबल ए का एग्ज़ाम दिए तो पास कर गए, एसएसआर का दिए तो भी पास कर गए। मान लीजिए डबल ए में अब इसमें ऐसा हो गया, डबल ए एसएसआर एक में हो गया, एक एग्जाम फेल तो दोनों एग्जाम आप फेल हो जाइएगा। तो इस तरह से जो है कुछ अच्छी खबर कुछ बुरी खबर जो है आपके साथ यहाँ पर इस समय इस वीडियो में मैं लेके आया हूँ। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो जो है लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ऐसे नए अपडेट पाने के लिए। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें मुझसे, उसका जवाब आपको ज़रूर मिलेगा। Thank you and have a good day.